हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल टेक TechEeAdda पे। फ्रेंड, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लो, यहाँ पे आपको RAILWAY की सारी अपडेट मिलेगी। अब यहाँ पे जो पेपर हुआ था लेवल सिक्स और लेवल फोर का नौ और दस मई को, इसमें CI और SI वाले क्वेश्चन में बच्चों को काफ़ी कन्फ्यूजन हुआ था, काफ़ी फंसाऊ क्वेश्चन था। तो इन क्वेश्चन को सॉल्व करना ज़रूरी है क्योंकि अभी आपका level five, level three, level two और GROUP D का भी एग्जाम होने वाला है RAILWAY का, और पेपर इसका भी tcs ही बनाएगी। तो यहाँ पे हम देखते हैं बिना टाइम बर्बाद किए, ये नाइन मई का फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन है। ब्याज की गणना वार्षिक चक्रवृद्धि आधार पर करने पर चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेशित एक निश्चित धनराशि दो वर्ष बाद छप्पन हज़ार एक सौ अस्सी रुपये हो, हो जाती है, तीन वर्ष बाद उनसठ हज़ार पाँच सौ पचास दशमलव अस्सी हो जाती है। तो धनराशि ज्ञात करिए। तो जो भी CI होता है, CI में जितनी भी सेकेंड जो सेकेंड ईयर आपको जो राशि मिली है वो थर्ड ईयर की प्रिंसिपल हो जाएगी। अगर इसको हिंदी में कहा जाए तो दूसरे साल जितना भी आपको धनराशि मिल रहा है वो तीसरे साल के लिए मूलधन का काम करता है। बस अब इसके बाद जो थर्ड ईयर मिला है वो CI प्लस प्रिंसिपल, वो प्रिंसिपल की वैल्यू कितनी है छप्पन हज़ार एक सौ अस्सी, ये इसका थर्ड ईयर का प्रिंसिपल हो जाएगा। ये वैल्यू दे रखी है आपकी उनसठ हज़ार पाँच सौ पचास दशमलव आठ। अब इसके बाद यहाँ का प्रिंसिपल कितना हो जाएगा, जो दो साल की जो धनराशि होती है वही आपकी प्रिंसिपल हो जाएगी तीसरे वर्ष के लिए। और वही अगर SI में है तो SI में प्रिंसिपल फिक्स होता है, CI में प्रिंसिपल वेरी करेगा। अब जैसे तीसरे साल का ये आपको धनराशि दिया है उनसठ हज़ार पाँच सौ पचास, अब चौथे साल निकालेंगे तो चौथे साल के लिए उनसठ हज़ार पाँच सौ पचास इसका प्रिंसिपल हो जाएगा। तो आपको यहाँ समझ में आ गया होगा। तो इसका प्रिंसिपल कितना हो जाएगा छप्पन हज़ार एक सौ अस्सी दशमलव, यहाँ पे दशमलव के बाद जीरो है। अगर इसको इसको माइनस करेंगे तो ये आपका CI आ जाएगा। CI कितना आ रहा है, इसको माइनस किया जाए तो ये हो जाएगा दशमलव आठ, ये जीरो हो जाएगा, पंद्रह में से आठ जाएगा बचेगा सात, और चार में से तीन और तीन, तो यह हो जाएगा आपका तीन हज़ार तीन सौ सत्तर दशमलव आठ रुपये। अब इसको तीन हज़ार तीन सौ सत्तर दशमलव आठ को आप याद कर लीजिए, तो CI आया है आपका तीन हज़ार तीन सौ सत्तर दशमलव आठ। अब इसका हमको परसेंटेज में निकालना है कि कितना ये परसेंट आपका रेट है। तो रेट के लिए क्या करोगे आप, CI को लिखो तीन हज़ार तीन सौ सत्तर दशमलव आठ बटे कितना आपका प्रिंसिपल है छप्पन हज़ार एक सौ अस्सी, अब इसको जब रेट निकालोगे तो हंड्रेड परसेंट करोगे, तो हंड्रेड परसेंट करोगे तो आपका ये दशमलव ख़त्म हो जाएगा और नीचे का एक जीरो गया। अब इसके बाद ये कटना चाहिए। अब देखिए यूनिट डिजिट है जो आपका, यहाँ भी एट दिया है, यहाँ भी एट दिया है, तो आठ के पहाड़ा में लास्ट में आठ कब आता है, आठ पंचालीस, आठ छंग अड़तालीस, तो छः यहाँ पे आ रहा है, तो छः बार से जैसे ही गुणा करोगे इसमें अड़तालीस और छः कम छः प्लस चार चालीस, हाँ तो ये कट जाएगा। छः बार में आपका पूरा कट जा रहा है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ गया आपका, सिक्स परसेंट का। तो यहाँ से आर की वैल्यू कितनी आ गई, छः परसेंट। अब छः परसेंट हो गया है। इसके बाद कहा गया है आपको धनराशि ज्ञात करनी है। तो दो साल में आपको दिया हुआ है छप्पन हज़ार एक सौ अस्सी। अगर CI है तो CI का एक बार हम आपको बता देते हैं स्टार्टिंग में, CI में दो साल का कितना हो जाएगा, सक्सेसिव लगता है, ये कितना हो जाएगा six plus six plus six into six upon hundred. तो यहाँ से अगर आप निकालोगे टोटल तो ये हो जाएगा बारह दशमलव तीन छः। टोटल इंटरेस्ट कितना आ गया, बारह दशमलव तीन छः। तो बारह दशमलव तीन छः ये हो गया इतना रेट। अब इसके बाद ये एक सौ बारह दशमलव तीन छः की वैल्यू कितनी है, छप्पन हज़ार एक सौ अस्सी। तो आपको पूछा है धनराशि, तो अब आराम से हो जाएगा। कितना था, एक सौ बारह दशमलव तीन छः की वैल्यू हो दे रखी है आपको छप्पन हज़ार एक सौ अस्सी रुपये। तो आपको हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी है जो कि आपका मूलधन है। ये हो जाएगा छप्पन हज़ार एक सौ अस्सी बटे एक एक दो दशमलव तीन छः गुणित सौ। अब यहाँ भी यूनिट डिजिट्स देख सकते हो कि तीन तीन के पहाड़ा, अरे छः के पहाड़ा में आखिरी में जीरो कब आएगा। जीरो से अगर जीरो भी हटा दो तो छः के पहाड़ा में आठ कब आएगा। यहाँ पे अगर इसको हम काटते हैं, सीधे देखिए काट ही लेते हैं, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाते हैं। अगर इसमें पाँच से गुणा करते हैं तो पाँच से गुणा करने पे कितना आएगा, पाँच छः तीस और पाँच तीन पंद्रह और एक अट्ठारह हो जाएगा, पाँच दूनी दस एक ग्यारह हो गया, यहाँ तक आ गया, पाँच एक कम पाँच एक छः और पाँच, तो पाँच बार में पूरा कट जाएगा। तो पाँच बार में ये वैल्यू पूरी कट रही है और नीचे दो बार जीरो है, तो यहाँ पे दो जीरो और बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे पाँच बार में चला जा रहा है, पाँच गुणित चार जीरो, तो ये हो जाएगा पाँच के साथ चार जीरो और, और ऐड हो जाएगा। तो ये आपका पी कितना आ गया, पचास हज़ार आ गया यहाँ पे। तो ये क्वेश्चन यहाँ से सॉल्व हो गया, ऑप्शन डी पचास हज़ार आपका आ चुका है। अब इसके बाद अगले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं।
अब इसमें अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है इसको देखते हैं। यहाँ दिया है पाँच हज़ार की कुल धनराशि दानिश ने एक भाग को बारह परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर और शेष भाग को दस परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर निवेशित करता है। तो मतलब टोटल है पाँच हज़ार रुपये, उसमें से एक भाग को बारह परसेंट, दूसरे भाग को दस परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज, मतलब कि सिंपल इंटरेस्ट SI यहाँ पे दिया है। दो वर्षों में दानिश को प्राप्त कुल ब्याज एक हज़ार बहत्तर रुपये के बराबर है। तो दानिश ने बारह परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर कितनी धनराशि को निवेशित किया था? तो यहाँ पे एक है बारह परसेंट और एक है दस परसेंट। तो यहाँ पे एलिगेशन वाला फार्मूला लगाइए, आराम से आपका आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे टोटल अमाउंट दे रखा है। दो साल में कितना मिल रहा है हमको, एक हज़ार बहत्तर रुपये। पहला वाला कितना है बारह परसेंट का, दूसरा वाला कितना है दस परसेंट। हम इसी को मान के चलते हैं। बारह अगर पाँच हज़ार पे निवेश करेगा तो कितना मिलेगा, बारह परसेंट पाँच हज़ार का हो जाएगा छः सौ। और यहाँ दिया है दो साल में, ये वाला अमाउंट आपको दिया है दो साल में, तो दो साल में बारह परसेंट कितना हो जाएगा बारह सौ। इसी तरह दस परसेंट वाला कितना है पाँच सौ, दो साल में हो जाएगा एक हज़ार। अब यहाँ पे हो जाएगा बारह सौ बारह परसेंट वाला और यहाँ पे हो जाएगा एक हज़ार। ठीक, अगर हम टोटल पे बारह परसेंट का और टोटल पे दस परसेंट का करते, लेकिन हमें बोला हमने कुछ ही भाग पे किया है और कुल ब्याज कितना मिल रहा है एक हज़ार बहत्तर। बस यहाँ से सिंपल है, सॉल्व हो गया। अब यहाँ पे आप माइनस करोगे बहत्तर आएगा और इसको करोगे तो बारह सौ में ये हो जाएगा आठ और यहाँ पे होगा दो जाएगा दो और बचेगा फिर एक, एक सौ अट्ठाईस हो गया। बहत्तर और एक सौ अट्ठाईस का रेशियो बन गया। अगर आप इसको काट रहे हो, मान लो चार से पहले काट लेते हैं, चार से काटे चार एकम चार, चार तिहाई बारह, चार एकम चार और चार अट्ठे चार अट्ठे बत्तीस हो जाएगा, तो अट्ठारह हो गया। और यहाँ होगा चार तिहाई बारह दो, तो ये हो जाएगा नौ और ये हो जाएगा सोलह। तो इसका रेशियो कितना आ गया नौ और सोलह। इसको हम डायरेक्ट यहाँ पे लिख सकते हैं नाइन रेशियो सिक्सटीन। अब यहाँ पे क्या दिया है आपको, पूछा है बारह परसेंट वार्षिक ब्याज की दर पर कितनी धनराशि को निवेशित किया गया है। नौ की वैल्यू आपको पूछी है, नौ की वैल्यू आपको निकालनी है। टोटल कितना हो जाएगा पाँच हज़ार, साफ कर लेते हैं। नौ और सोलह का रेशियो है, नाइन रेशियो सिक्सटीन है। आपको पूछा है नाइन, बारह परसेंट की वैल्यू, नौ गुणित बटे पच्चीस, नौ प्लस सोलह कितना हो गया पच्चीस, गुणित कितना कर लोगे आप पाँच हज़ार। अब इसको काटोगे पच्चीस दूनी कितना हो जाएगा पचास, और यहाँ पे आएगा दो सौ रुपये, और नौ में दो सौ को गुणा करोगे कितना आएगा अट्ठारह सौ।
अट्ठारह सौ रुपये उसने बारह बारह परसेंट वार्षिक ब्याज की दर पे किया है। इसी तरह अगर आपको दस परसेंट वाला पूछता तो sixteen upon twenty five into पाँच हज़ार करते, वहाँ से आपका आ जाता है। एलिगेशन वाले से क्वेश्चन आराम से सॉल्व हो गया। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला कौन सा क्वेश्चन है? अब अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, बीस परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज, पहला CI दिया है, दर पर तीन ईयर, तीन वर्ष के लिए बीस परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर समान अवधि के लिए निवेशित एक धनराशि के ब्याज का अंतर है चार सौ अड़तालीस रुपये। निवेशित धनराशि का मान बताइए। तो देखिए SI आप सबको पता होगा, SI तीन साल में कितनी हो जाएगी, बीस परसेंट की दर पे सिक्सटी परसेंट। ठीक, अब इसके बाद CI में आप लोग को दिक्कत आएगी। तो CI का जिसको भी दिक्कत आ रहा है, वैसे तो डायरेक्ट हम आपको बता देंगे CI तीन साल का कितना होगा, बीस परसेंट के हिसाब से बहत्तर दशमलव आठ। अब बहत्तर दशमलव आठ कैसे आया वो भी हम आपको बता दे रहे हैं। ये देखिए सक्सेसिव वाला होता है, सक्सेसिव कितना हो गया बीस, दो साल के लिए पहले हम आपको बता देते हैं। टू ईयर अगर दिया है तो इसको हम कैसे निकालते हैं, बीस प्लस बीस प्लस बीस गुणते बीस बटे की सौ, ये कितना हो गया चालीस प्लस चार कितना हो गया चौवालीस। दो साल के लिए चौवालीस आ गया। फिर जब तीसरे ईयर के लिए निकालेंगे, थ्री ईयर के लिए चौवालीस, फिर इसका सक्सेसिव चौवालीस प्लस बीस प्लस चौवालीस गुणते बीस बटे की सौ, चौवालीस गुणते बीस कितना हो जाएगा आपका एटी एट बाई की कितना हो जाएगा हंड्रेड। अब इसको आप ऐड करोगे ये हो जाएगा कितना sixty four plus eight point eight कितना हो जाएगा सेवेंटी टू पॉइंट एट। अब आपको समझ में आ गया होगा सक्सेसिव कैसे निकाला जाता है। तीन ईयर का कितना हो जाएगा बहत्तर दशमलव आठ। अगर आपको याद है तो सबसे अच्छा है, नहीं याद है तो मैंने मेथड आपको बता दिया है। SI कितना दिया हुआ तीन ईयर का सिक्सटी परसेंट और CI दे रखा है आपको कितना सेवेंटी टू पॉइंट एट। इन दोनों के बीच परसेंटेज का अंतर कितना है, आप एट हो गया, टू और वन, बारह दशमलव आठ परसेंट की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको चार सौ अड़तालीस, तो आपको सौ परसेंट की वैल्यू निकालनी है बस। बारह दशमलव आठ परसेंट की वैल्यू दे रखी है आपको चार सौ अड़तालीस, तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी four four eight upon one two point eight into hundred. अब इसको काटोगे तो यहाँ पे कैसे कटेगा, बारह बारह तीन छत्तीस, तीन बार में जाएगा। तो देखिए आप आंसर से भी कर सकते हो। यहाँ पे तीन, चार हज़ार और तीन हज़ार तो होगा नहीं, तो तीन बार में एक बार में गया। इसके बाद आपका जो बचेगा बारह तीन छत्तीस और ये एट और ये हो जाएगा सिक्स आएगा।
बारह हाँ तो पाँच बार में चला जा रहा है ये, तो पैंतीस सौ रुपये यहाँ पे आ जाएगा। आप इसको कर सकते हो डिवाइड, इसको काट के आराम से कैलकुलेशन ही करना है। एक सौ अट्ठाईस से चार सौ अड़तालीस कितनी बार में जाएगा, तीन दशमलव पाँच बार में आपका पूरा पूरा ये चला जाएगा वैल्यू। तो अब इसमें कुछ बचा नहीं है, ये आपका कितना हो जाएगा, थ्री फाइव जीरो जीरो आपका आंसर हो जाएगा। तो ये आपका आ चुका है। और देखते हैं और भी इसमें CI SI के क्वेश्चन आए हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे तीन क्वेश्चन थे CI और SI वाले, तीनों क्वेश्चन हम आपको सॉल्व करा चुके हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब भी कर लो और लाइक और शेयर भी कर देना फ्रेंड के साथ। और बाकी आपके शिफ्ट वाले जो पेपर हैं, पेपर अभी मेरे पास है नहीं, अभी और देखते हैं कहीं से इंतजाम हो जाता है। तो शिफ्ट टू और शिफ्ट और दस तारीख वाला जो पेपर है उसका CI SI का जितना भी क्वेश्चन है वो आपको जल्दी करा देंगे। तो thank you for watching this video. Channel के साथ जुड़े जुड़िए, आपका वेलकम है यहाँ पे।